Hello friend, welcome to my channel. Design बनाने के लिए हमने पंद्रह इंच लंबा एक कपड़ा लिया है। कपड़े की चौड़ाई हमने दो इंच ली है। कपड़े में हमें फ्रेंड इस्त्री की सहायता से बाकरम को चिपकाना है। तो फ्रेंड हमने बाकरम की चौड़ाई एक इंच दो पॉइंट ली है। इसे इस्त्री की सहायता से हमें कपड़े के बीच में ऐसे चिपका देना है। फिर कपड़े पे हम किनारे की साइड में गोंद को लगाएंगे ऐसे। ये देखिए, ऐसे हमें गोंद को यहाँ पे लगा देना है। फिर कपड़े को फोल्ड करके हमें बाकरम के ऊपर ऐसे चिपका देना है। इसे अच्छे से हम ऐसे चिपका देंगे। दूसरे साइड में भी हमें कपड़े के ऊपर गोंद को लगाकर इसे फोल्ड करके बाकरम के ऊपर चिपका लेना है। इस तरीके से आपके डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी और आप इसे ऐसे इजीली तैयार कर सकते हैं। अब हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करके कपड़े के बीच में हमें फिंगर की मदद से ऐसे क्रिच बैठा देना है। ये देखिए, ऐसे हम क्रिच बैठा देंगे। अब हमें यहाँ से इसके ऊपर गोंद को लगा देना है। गोंद को लगाने के बाद अब हम दोनों साइड से कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और ज्वाइंट कर लेंगे, चिपका लेंगे इसे अच्छे से। फिर जहाँ पे हमने फिंगर की मदद से क्रिच बैठाया था वहाँ पे हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करके अच्छे से चिपका देना है। बिल्कुल इसी तरीके से ऐसी सेम साइज की हमें पांच और डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने सेम साइज की ऐसे पांच और डिज़ाइन बना ली है। अब हमें एक लंबा सा चौड़ा सा कागज़ लेना है। कागज़ के ऊपर हम डिज़ाइन को ऐसे लगाएंगे। अभी हमने किसी भी डिज़ाइन के ऊपर सिलाई नहीं चलाई है, केवल हमने गोंद की मदद से इसे चिपकाया है। तो ये देखिए, दो डिज़ाइन को हम यहाँ पर ऐसे लगाएंगे, फिर इसके बगल में एक डिज़ाइन को लगाएंगे। एक साइड में हमारा तीन डिज़ाइन होना चाहिए। तो ये देखिए, ऊपर नीचे करते हुए हम डिज़ाइन को लगाएंगे। इस साइड में भी हम डिज़ाइन को लगा लेंगे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। अब हमें इसके ऊपर सिलाई चलाना है, तो सिलाई की स्टार्टिंग हम यहाँ से करेंगे, जिससे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठेगा। बिल्कुल इसी तरीके से हमें डिज़ाइन के किनारे की साइड में भी सिलाई चला लेनी है। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, इस साइड में भी हमें डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चला लेनी है। डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाने के बाद हमें यहाँ से अब एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए, ऐसे हमें एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद अब हमें सारे डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलानी है। तो फ्रेंड, हमने केवल कपड़े को गोंद से चिपकाया था, लेकिन अब हमें इसके ऊपर ऐसे सिलाई चला लेनी है। जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर ऐसे सिलाई चला लेंगे। सारे डिज़ाइन के ऊपर हमें सिलाई चला लेनी है।
इस तरीके से आप सारे डिज़ाइन को इजीली परफेक्ट शेप में बैठा सकते हैं और सारा डिज़ाइन आपका एक दूसरे में इस तरीके से इजीली ज्वाइंट हो सकता है। सारे डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अगर आप इस डिज़ाइन को स्लीव्स में बना रहे हैं या ट्राउज़र में बना रहे हैं फ्रेंड, तो इस डिज़ाइन को उसमें ज्वाइंट करने के लिए सबसे पहले हमें कपड़े में ऐसे बाकरम को चिपका लेना है। बाकरम की लंबाई कितनी है? बाकरम की लंबाई ये देखिए साढ़े पंद्रह इंच है और इसकी चौड़ाई हमने साढ़े नौ इंच ली है। सेम साइज का बाकरम आपको भी कपड़े में चिपका लेना है। फिर यहाँ किनारे की साइड से हमें कपड़े को और बाकरम को ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद फ्रेंड अब हमें इसे बीच में से ऐसे फोल्ड करना है। ये देखिए कपड़े को हम बीच में से ऐसे फोल्ड कर लेंगे। फिर यहाँ से हम लंबाई नापेंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे हमने लंबाई छः इंच ली है। ये देखिए छः इंच की लंबाई पे हम ऐसे टिक लगाएंगे और इसे बीच में से हम कट कर लेंगे। जहाँ पे हमने टिक लगाया है वहाँ तक हमें ऐसे कट कर लेना है। अब हम इसे ओपन करेंगे। दोनों साइड से हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है। ये देखिए जितना आपका फोल्ड हो रहा है कपड़ा उतना ही आपको फोल्ड करना है। दोनों साइड में फोल्ड किया हुआ कपड़ा एक बराबर में ऐसे होना चाहिए। अब हम इसे पिन अप कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए ऐसे आपको अच्छे से पिन अप कर लेना है। इसे पिन अप करने के बाद अब हम इसमें डिज़ाइन को ज्वाइंट करेंगे। तो ये रहा हमारा डिज़ाइन। डिज़ाइन को हमें ऐसे इसके नीचे लगाना है। ये देखिए इसे परफेक्ट शेप में ऐसे बैठाते हुए अब हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से आपका डिज़ाइन इजीली तैयार हो जाएगा। जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर ऐसे सिलाई चला लेंगे। अब हमें इस साइड से सिलाई चला लेनी है। तो फ्रेंड वीडियो में आप देख रहे हैं कि हमारे डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आ रहा है। तो फ्रेंड बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी इस डिज़ाइन को तैयार करना है, जिससे आपके डिज़ाइन में भी परफेक्ट फिनिशिंग आएगी। अब हमें डिज़ाइन के पीछे के साइड से सारे एक्स्ट्रा कागज़ और एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है। तो फ्रेंड डिज़ाइन बनाते समय हमने कपड़े के ऊपर ऐसे बाकरम को चिपकाया था, तो उस बाकरम को हमें ऐसे कट करके निकाल लेना है। अगर आप कपड़े को धुलेंगे तो भी आपका बाकरम इजीली निकल जाएगा, लेकिन अगर आप कट करके निकालना चाहते हैं तो ऐसे आप बाकरम को अच्छे से कट करके निकाल सकते हैं। अब हमें डिज़ाइन में से सारे कागज़ को निकाल लेना है।
तो फ्रेंड ये देखिए डिज़ाइन में से कागज़ को निकालने के बाद हमारे डिज़ाइन का लुक बहुत ही प्रिटी आ रहा है। अब हमें डिज़ाइन में बटम लगाना है तो आप अपने मनपसंद का कोई भी साइज़ का बटम लेंगे और यहाँ पर ऐसे लगा लेंगे। अगर आपको बटन बनाने नहीं आता है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है। Thanks for watching my video.